देखिए human eye में जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो prism का पढ़ेंगे। जरा देखिए दोबारा, prism, prism हमारा क्या एक पैरामेडिकल पीस ऑफ पिरामिड शेप का है, pyramidal piece of glass, glass से बना हुआ है विद टू ट्रायंगुलर बेसेस, जिसके दो ट्रायंगुलर बेस होते हैं और तीन rectangular lateral surface, lateral side by side. जैसे लेटरल सरफेस, जैसे किसी भी क्यूबॉइड हम बनाते हैं, कोई भी हम क्यूबॉइड बना दिया, यह मैंने क्यूबॉइड बना दिया, इफ अगर मैंने क्यूबॉइड बना दिया, इस शेप का क्यूबॉइड बना दिया, इस शेप का मैंने ये क्यूबॉइड बना दिया, तो इसका मतलब ये हो गया एक दो, ये जो स्टैंड है जो इसके चारों तरफ है ये वाले, ये हमारा लेटरल सरफेस कहलाएगा, ये टॉप और ये बॉटम। तो ऐसे ही जो prism है उसके भी दो ट्रायंगुलर बेस हैं और तीन रेक्टेंगुलर बेस या सरफेस हैं। टोटल सरफेस पांच है। टोटल सरफेस क्या है इसके? पांच। Prism, angle of prism, the angle of between two adjacent lateral surface, दो लेटरल सरफेस, लेटरल सरफेस कौन से हमारे? रेक्टेंगुलर। दो लेटरल सरफेस के बीच के एंगल को हम एंगल ऑफ prism बोलते हैं। मींस अगर हम prism को देखेंगे तो इधर से हमारे को ट्रायंगुलर नजर आता है और ये बेस हमारा कौन सा होता है, ये हमारे को नजर आता है रेक्टेंगुलर। तो इसका मतलब ये रेक्टेंगुलर बेस और इधर से ये रेक्टेंगुलर बेस, दोनों के बीच के एंगल, उसने पूछा है lateral surface, lateral surface, lateral surface हमारा कौन सा है? रेक्टेंगुलर। तो इसका मतलब जो रेक्टेंगुलर सरफेस है उसके एज के बीच में जो एंगल बनेगा, उनके एडजेसेंट जो एज है उसमें जो एंगल बनेगा, that is known as angle of prism. जैसे ये एंगल ऑफ prism है, ये एंगल ऑफ prism है, ये एंगल ऑफ prism है, तीनों एंगल सेम होते हैं। तो इसे prism का एंगल क्या होता है? 60 डिग्री होता है। Angle of deviation, angle of deviation है ये है कि जहां पर इंसिडेंट रे और जो आपकी emergent ray, incident ray, emergent ray produce होने के बाद जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट होती है, जिस पॉइंट पर मिलती है, उसे हम क्या बोलते हैं? Angle of deviation. Angle of deviation, it is the angle between the incident ray and emergent ray is known as angle of deviation. और ये एंगल जो बनता है angle of deviation, incident ray और एमरजेंट रे को प्रोड्यूस करने के बाद होता है। एमरजेंट रे और इंसिडेंट रे को प्रोड्यूस करने के बाद जो बनता है। अब जैसे यहाँ पर एग्जांपल है, देखिए prism है, ये prism है, इसके अभी आपने कहा दो ट्रायंगुलर फेस हैं, एक ट्रायंगुलर ये रहा, ये ट्रायंगुलर फेस है, एक ये फेस है और एक ये वाला फेस है, दो फेस, दो ट्रायंगुलर फेस हो गए। और ये क्या है, देखिए यहाँ से ये वाला, ये रेक्टेंगुलर फेस है, कितने रेक्टेंगुलर फेस, एक रेक्टेंगुलर फेस है, एक कौन सा है, एक ये वाला देखिए, एक रेक्टेंगुलर फेस इसके अपोजिट में दो हो गए, ये वाला है, और तीसरा ये बेस पर है। तो टोटल रेक्टेंगुलर फेस तीन हो गए, एक ये और एक इसके बैक की तरफ और एक बेस की तरफ, और दो ट्रायंगुलर हो गए। एंगल ऑफ prism ये वाला और ये वाला, लेटरल सरफेस ये वाले देखो रेक्टेंगुलर है, इनके बीच का जो एंगल है, this is the angle of prism, this is the angle of prism. Angle of prism जो बनेगा वो दो लेटरल सरफेस के बीच में एंगल बनेगा। और ये लाइट इस पर पड़ती है, व्हाइट लाइट देखो यहाँ पर, ये prism के इस साइड, इसके जस्ट अपोजिट लेटरल रेक्टेंगुलर जो सरफेस है उसकी तरफ पड़ती है, ये पड़ी व्हाइट लाइट, क्योंकि हमें जो लाइट आती है वो व्हाइट कलर की होती है। क्यों? क्योंकि उसमें सारे कलर क्या होते हैं, कंबाइन होते हैं। ये व्हाइट कलर की लाइट इस prism पड़ती है, इस पर prism के पड़ने के बाद यहाँ पर क्या होती है, टूटती है, सात कलर में टूटती है। इस prism के अंदर वो टूट जाती है। टूटने के बाद जो बाहर निकलती है वो हमारी क्या होती है, सात अलग-अलग कलर में निकलती है। इसका मतलब ये हो गया, इसे हम बोलते हैं splitting of white light. White light का टूटना कितने कलर में, सात अलग-अलग कलर में टूटना, सात अलग-अलग कलर में टूटना, one two three four five six और ये सेवन, सेवन डिफरेंट कलर में टूटना। अब जैसे ये लाइट आ रही है, देखो ध्यान से, ये लाइट आ रही है सीधी, अगर स्ट्रेट ड्रॉ करें, ये स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी, लेकिन ये क्या होती है, डिफ्लेक्ट होती है, रिफ्रैक्ट होती है। क्यों? क्योंकि ग्लास में जो लाइट है वो क्या होती है, रिफ्रैक्ट होती है। लेंस में पढ़ा होगा आपने, when light from pass from one medium to another medium it will refract, means bend होगी। तो ये क्या होगी, अगर हम सीधी लाइन को प्रोड्यूस करें, इमेजिन करें, तो ये जो ऐसे टकराए, ये, ये हो गया, ये रेड, ध्यान रखिए पहले रेड लाइट, फिर सबसे लास्ट में वायलेट। ये एंगल जो बना है ये एंगल ऑफ डेविएशन होता है। मींस जिस एंगल पर बना है, जिस एंगल पर ये फॉर्म हुआ है, मींस इंसिडेंट रे, और इसको अगर हम हल्का सा क्या करें, प्रोड्यूस करें, तो ये जो एंगल है ये क्या है, angle of deviation, angle of deviation. ये हमारी एक तरह से क्या है, इमरजेंट रे, लेकिन ये रे हमारी कितनी है, सेवन डिफरेंट कलर में। तो सबसे कम जो लाइट डेविएट होगी वो रेड कलर की होगी। रेड कलर की लाइट, क्योंकि लाइट व्हाइट लाइट में जो हमारी व्हाइट लाइट है उसमें सात डिफरेंट कलर हैं, जो सबसे कम डेविएट होती है वो होती है रेड। अब एंगल ऑफ डेविएशन क्या है पहले दोबारा देखिए। ये मेरे पास prism है जो यहाँ पर आगे आपको पता है रेक्टेंगुलर फेस है, एक फेस एज एरी, एक एज एरी, इन दोनों के बीच के एंगल को हम ये वाले एंगल को लेटरल सरफेस के, के द्वारा जो एंगल बनाया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ prism. ये एंगल ऑफ prism, ये एंगल ऑफ prism, ये एंगल ऑफ prism. ज्यादातर अगर मान लो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये ज्यादातर इसमें 60 डिग्री का एंगल बनता है और इट में भी उससे कम भी होता है। अब यहाँ पर एंगल ऑफ डेविएशन क्या है ध्यान रखिए। अगर ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे टकराई, इंसिडेंट रे इस prism पर टकराई, इस prism पर टकराने पर जिस पर टकराई, जिस पर टकराई उस पर हमने क्या कर दिया, हल्का सा नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, जो आपने लाइट के लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में पढ़ा होगा। फिर वहाँ से लाइट क्या हुई, एक मीडियम से एयर मीडियम से कहाँ जा रही है, डेंसर मीडियम में जा रही है, हल्के से भारी में जा रही है। तो क्या होगा, bend toward the normal, normal ये रहा, लाइट जानी थी सीधी, लेकिन वो क्या होगी, बेंड हो गई किधर की तरफ, टुवर्ड द नॉर्मल। तो ये लाइट जो थी, जो सीधी जानी थी वो बेंड हो गई, बेंड हो गई, ये वाली लाइट आ गई, ये हमारी होगी रिफ्रैक्टेड रे। तो ये अगर ये एंगल देखिए ध्यान से, नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है उसे आई बोलते हैं। ये हमारी रिफ्रैक्टेड रे है, तो सॉरी ये हमारी हाँ रिफ्रैक्टेड रे है, ये नॉर्मल है। इन दोनों के बीच में जो एंगल बनेगा वो angle of refraction, refraction, refraction होगा। फिर ये टकराई यहाँ पर, ये रे टकराई किस पर, इंटरनली सॉलिड पर टकराई, prism के ग्लास में ही आपस में टकराई। यहाँ पर जो लाइट है, जो व्हाइट कलर की थी, व्हाइट कलर की जो लाइट है वो टूट गई, वो टूटी, टूटकर सात डिफरेंट कलर में बन गया, सात डिफरेंट कलर में बन गया। देखो यहाँ से सीधी गई, ये टूट गया सेवन डिफरेंट कलर में, तो वो prism से टकराई, prism के ग्लास तक टकराई। ये एंगल ऑफ ये, ये कौन सी हमारी रिफ्रैक्टेड रे। फिर वो डेंसर से किसमें आ रही है, रेयर मीडियम में। जब डेंसर से रेयर मीडियम में आती है तो लाइट क्या होती है, away from the normal, away from the normal. तो ये पॉइंट पर हमने नॉर्मल ड्रॉ किया, ये रहा, ये नॉर्मल आ गया। ये इस हिसाब से पहला एंगल ऑफ, अब इसके हिसाब से एंगल ऑफ इंसिडेंट ही हो गया। अब क्या होगा, away from the normal, normal ये नॉर्मल से भागेगी, इसका मतलब ये क्या है हमारा एंगल हो गया। ये एंगल क्या होगा हमारा लास्ट में दूसरे मीडियम पर जब निकलती है उसे हम बोलते हैं एंगल ऑफ एमरजेंट, इसे बोलते हैं एंगल ऑफ एमरजेंट। तो एंगल ऑफ एमरजेंट जो बनता है वो एमरजेंट रे और नॉर्मल के बीच में बनता है, क्योंकि हमने रिफ्रैक्शन में पढ़ा है जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लास्ट में जब निकलती है उसे हम बोलते हैं एंगल ऑफ एमरजेंट, क्योंकि पहले रेयर मीडियम में थी, फिर सॉलिड मीडियम में थी, डेंसर मीडियम में, फिर अगेन रेयर मीडियम में। तो इसे बोलेंगे angle of emergent which is form between the emergent ray और एमरजेंट रे और किसके बीच में, नॉर्मल के बीच में बनी। अगर इस एमरजेंट रे को मैंने प्रोड्यूस कर दिया, ये प्रोड्यूस कर दिया और यहाँ से इंसिडेंट रे को प्रोड्यूस कर दिया, तो इंसिडेंट रे और एमरजेंट रे के बीच में जो एंगल बनता है उसे हम एंगल ऑफ डेविएशन बोलेंगे। इसको बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, जिसे हम बोलते हैं कैपिटल डी से एक्सप्रेस करते हैं, कैपिटल डी से। अब इसकी एक्टिविटी है, उसको एक्टिविटी को देखेंगे, देखो ध्यान से। अब यहाँ पर देखिए, पहले जब ये लाइट आई, इंसिडेंट रे जो व्हाइट कलर की थी, जैसे ही prism पर टकराई, जानी थी सीधी, लेकिन वो क्या होगी, बेंड हो गई। क्यों बेंड हुई, इसके हिसाब से रेयर से डेंसर में। तो देखो ध्यान से, ये एंगल ये डेविएट हुआ, ये डेविएट हुआ, तो ये एंगल ऑफ डेविएशन हो गया। ये सात कलर में टूटे। जो पहली थी वो क्या थी हमारी रेड, और लास्ट वाली क्या थी, ये हमारी थी वायलेट, ये थी हमारी वायलेट।
जो बैंड हुई, जो लाइट जो लाइट सबसे कम बैंड हुई वो हमारी रेड कलर की बैंड है। इसका मतलब एंगल ऑफ डेविएशन सबसे कम रेड कलर का है और सबसे ज्यादा किसका है? देखो सबसे ज्यादा एंगल ऑफ डेविएशन किसका होगा? देखो ये रहा, सबसे ज्यादा किसका है? वायलेट का। इसका मतलब वायलेट जो है सबसे ज्यादा बैंड हुई और रेड सबसे कम बैंड हुई। इसका मतलब बैंड जो है एंगल ऑफ डेविएशन रेड का सबसे कम है और वायलेट का सबसे ज्यादा है। तो सबसे कम बैंड कौन सी हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे कम बैंड रेड हुई, सबसे ज्यादा वायलेट कलर की लाइट बैंड हुई। अब यहाँ पर पूछ रहा है, देखिए ध्यान से क्वेश्चन, जिसका मतलब जब एक व्हाइट लाइट किसी prism में पास होती है तो वो सात कलर में टूट जाती है। जब सात कलर में टूटती है, उस सात कलर को, उस सात कलर को लाइट को क्या बोलते हैं बेटे? सात कलर को band of light, seven band, seven band of light, seven band of light. इस सात कलर को हम क्या बोलते हैं? सेवन बैंड ऑफ लाइट को spectrum बोलते हैं। spectrum क्या है? Seven combination of seven different band of light, colour of light, इसे बोलते हैं spectrum. और ये सात कलर जो बने वो एक सिंगल व्हाइट लाइट से बने, तो सिंगल व्हाइट लाइट सात डिफरेंट कलर में टूटी, सात डिफरेंट कलर में टूटी, इसे हम बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम dispersion. क्या बोलते हैं इसे? dispersion. तो dispersion क्या है? Dispersion, what is dispersion? Splitting of a white light, splitting of a white light into seven different colour is known as, is known as dispersion. Dispersion का मतलब है एक व्हाइट लाइट, सिंगल लाइट का टूटना अलग अलग सेवन डिफरेंट कलर में, सेवन बैंड ऑफ कलर में, उसे हम बोलते हैं dispersion. और जो सेवन बैंड ऑफ कलर है उसे हम बोलते हैं spectrum. और इस spectrum में जो बनता है वो हमारा क्या बनता है? सेवन डिफरेंट कलर, वो हमारा विबग्योर बनता है। V I B G Y O R, VIBGYOR. V means violet, I means indigo, B means blue, G mean green, Y mean yellow, O mean orange, R mean red. VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. जो सबसे कम वेवलेंथ है, जो सबसे कम बैंड हुई, अभी वेवलेंथ की बात में, जो सबसे कम बैंड हुई, जो सबसे कम बैंड हुई वो मेरी रेड कलर की बैंड हुई, और जो सबसे ज्यादा बैंड हुई वो हमारी क्या है? वायलेट कलर की। डेविएशन रेड कलर का सबसे कम है और वायलेट कलर का डेविएशन सबसे ज्यादा है। और अगर हम इस prism को, जैसे देखो ये prism है, ये क्या हो गया, व्हाइट लाइट आ रही है, ये prism ने क्या करा, सेवन डिफरेंट कलर में तोड़ दिया, पहले रेड और फिर वायलेट, टूट गया, टूटने के बाद सात डिफरेंट कलर बने, फिर एक prism और लगा दिया, उल्टा prism लगा दिया, इन्वर्टेड prism, इन्वर्टेड prism उल्टा लगा दिया, देखो इसका फेस ऊपर की तरफ आ गया। तो ये जो सात कलर हैं, सात कलर हैं, जब वो उस prism से दोबारा prism से पास हुई तो वो जो सात कलर है वो क्या हो गए, कंबाइन हो गए। क्या हो गया, कंबाइन हो गए। कंबाइन होने के बाद उन्होंने क्या करा, सेवन डिफरेंट कलर जो थे, सेवन डिफरेंट कलर थे, वो क्या हो गए, सेवन डिफरेंट सेवन डिफरेंट कलर थे, वो क्या हो गए हमारे, कंबाइन हो गए। कंबाइन होने के बाद एक सिंगल व्हाइट लाइट बनाई, एक सिंगल क्या बनाई, व्हाइट लाइट बना दी। तो इसका मतलब इसे हम बोलेंगे कि सात डिफरेंट कलर कंबाइन हो गए, अगेन यही जो व्हाइट लाइट टकराई थी दोबारा व्हाइट लाइट में बोल बन गई, तो इसे हम बोलेंगे recombination of spectrum. Recombination of spectrum means recombination of white light. White light पड़ी थी, फिर एक इन्वर्टेड हमने उल्टा prism रख दिया, तो उन सात कलर को उसने क्या कर दिया, कंबाइन कर दिया, जिसे हम बोलेंगे रिकम्बिनेशन ऑफ व्हाइट लाइट। ये हमारे सेवन डिफरेंट कलर को कंबाइन कर दिया, और जिसे रिसर्च किसने किया था, न्यूटन ने रिसर्च किया था। तो इसका मतलब when white light is pass through a glass prism, जब एक व्हाइट लाइट ग्लास prism में पास होगी, it split into its seven different colour to form a band of seven colour. वो जो व्हाइट लाइट थी वो सात डिफरेंट कलर में टूटी, उन सात डिफरेंट कलर को हम क्या बोलते हैं, बैंड ऑफ सेवन कलर। इस फिनोमेना को बोलते हैं dispersion. अभी आपने कहा dispersion mean splitting of a white light into seven different colour is known as spectrum. फिर आपने पढ़ा spectrum, band of seven colour form due to the dispersion of white light is known as spectrum. जो सात कलर की जो लाइट थी जो रिलीज हुई, टूटी कब, एक व्हाइट लाइट जिसका व्हाइट लाइट का जब dispersion हुआ, जो सात कलर बने, उस सेवन बैंड ऑफ कलर को, सेवन बैंड ऑफ कलर को हम बोलते हैं spectrum. और जो क्या थे, V I B G Y O R, V violet, indigo, blue, green, yellow, orange, ये गड़बड़, orange, V I B G Y O R, a group of alphabet that represent the sequence में violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. Red सबसे कम बैंड होगा और वायलेट सबसे ज्यादा बैंड होगा। इस ग्रुप को हम ये भी बोलते हैं एक्रेनोम भी बोलते हैं। एंगल ऑफ डेविएशन, इसका मतलब जो एंगल जितना ज्यादा डेविएट, मतलब जो लाइट जितना ज्यादा डेविएट होगी वो डिपेंड किस पर करती है, वेवलेंथ पे। इसका मतलब angle of deviation is inversely proportional to the wavelength. Inversely proportional mean more deviation less wavelength, less deviation more wavelength. सबसे कम जो डेविएट होती है वो रेड होती है, सबसे कम डेविएट होती है रेड, तो इसकी वेवलेंथ क्या है, ज्यादा है, इसकी वेवलेंथ ज्यादा है। रेड कलर डेविएट कम होता है, एंगल ऑफ डेविएशन रेड का कम है, डेविएट कम होता है, तो वेवलेंथ क्या है इसकी, ज्यादा है। और वायलेट, वायलेट जो सबसे ज्यादा डेविएट होती है तो इसकी वेवलेंथ कम है। तो अगर पूछें वायलेट की वेवलेंथ कम है और रेड की वेवलेंथ ज्यादा है, wavelength of red colour, wavelength of red colour Wavelength of red colour is more, क्यों? क्योंकि इसकी क्या है, लेस एंगल ऑफ डेविएशन है, लेस एंगल ऑफ डेविएशन है, तो वेवलेंथ क्या है इसकी ज्यादा, और ये क्या है, मोर डेविएट, मोर डेविएट, ये ज्यादा डेविएट होती है इसलिए इसकी वेवलेंथ कम है। Violet has less wavelength, red has more wavelength. Why? Because red deviate less as compare to violet. If you कम, अगर हम दो रेड, दो कलर कंपेयर करें, येलो और ब्लू, येलो और ब्लू, तो सबसे इन दोनों में कौन बैंड कम होगा? येलो कम बैंड होगी और ब्लू ज्यादा बैंड होगी। इसका मतलब वेवलेंथ येलो की ज्यादा होगी और ब्लू की वेवलेंथ कम होगी। अगर हम दो में कंपेयर करें, red colour is the least deviated as largest as wavelength. इसका मतलब रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा होने के कारण वो डेविएट कम होती है। तो वो ये बता रहा है एंगल ऑफ डेविएशन जितना कम है वेवलेंथ उतनी ही ज्यादा है। एंगल ऑफ डेविएशन इसीलिए inversely proportional to the wavelength. Violet colour is most deviated, सबसे ज्यादा जो डेविएट होती है, सबसे ज्यादा जो एंगल ऑफ डेविएशन बनाती है वो वायलेट कलर बनाती है। इसका मतलब it is, it has smallest wavelength in the visible spectrum. इसका मतलब सबसे कम वेवलेंथ किसकी है? वायलेट की है, क्योंकि वो डेविएट कम होती है। विजिबल spectrum क्या रहा है? विजिबल spectrum मतलब हमें ये जो सात हैं ये कलर हमें दिखाई देते हैं, ये कलर हमें दिखाई देते हैं, ये spectrum, ये सेवन कलर हमें दिखाई देते हैं। किसी ऑब्जेक्ट का कलर रेड, ब्लू, ये हमें इस विबग्योर की वजह से दिखाई देता है, क्योंकि लाइट जब इस पर पड़ती है तो सारी लाइट एब्जॉर्ब कर लेता है, उसी लाइट को रिफ्लेक्ट होकर हमारी आँखों तक पहुंचाता है। कौन सी लाइट को? जिस कलर का वो ऑब्जेक्ट है। ये not in syllabus. Now phenomena total not in syllabus. देखो रेनबो फर्स्ट आपने पढ़ा, prism पढ़ा, फिर आपने पढ़ा दूसरा spectrum और dispersion पढ़ा, फिर आपने पढ़ा spectrum, prism आपने पढ़ दिया, dispersion, स्प्लिटिंग, व्हाइट लाइट। अब ये रेनबो क्या है? रेनबो एक नेचुरल फिनोमिना है, एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन। कुछ हमारे लाइफ में कुछ ऐसी घटना घटित होती है जो इमेजिनरी होती है और एक्चुअल में वो दिखती है, होती इमेजिनरी है लेकिन वो हैपनिंग होती है, इमेजिनरी होती है लेकिन दिखती कैसे है कि वो एक्चुअल में हो रही है और एक्चुअल में होती भी है। ऐसे ही कुछ हमारे फिनोमिना है। पहले सबसे पहले उसमें कुछ फिनोमिना, सबसे पहले क्या बेटा, ये तो नेचुरल फिनोमिना है, ये तो एक्चुअल में अकर होता है, लेकिन कुछ फिनोमिना होते हैं जो अकर होते हैं लेकिन एक्चुअल में वो अकरेंस नहीं होती। रेनबो ये हमारा फिनोमिना नेचुरल है और बाकी कुछ फिनोमिना होते हैं वो हमारे आर्टिफिशियल ऐसे अकर होते हैं, वो वो घटना घटित होती है, लेकिन एक्चुअल में अगर हम उसके देखने की कोशिश करें तो उसके पास जाने की कोशिश करें तो वो होता नहीं है। लेकिन ये जो रेनबो है ये तो नेचुरल फिनोमिना है, नेचुरल spectrum फिनोमिना। वो क्या है? Rainbow is the natural spectrum phenomena appear in the sky after rain shower. Rain shower के बाद बरसात जब होती है, बरसात के दिनों में जब बरसात हो जाती है उसके बाद जो ये रेनबो है वो ऑब्जर्व होता है, हमें दिखाई देता है, जिसे हम बरसात जैसी बरसात होती है उसी टाइम जब सूरज आता है उसे हम, उस टाइम हमें क्या दिखाई देता है? रेनबो दिखाई देता है। और रेनबो जो ऑब्जर्व होता है just direct opposite to the sun, sun के बिल्कुल अपोजिट में। अगर सन इधर की तरफ है तो इसका मतलब जैसे लाइट इस पर पड़ेगी तो इसका मतलब just opposite of the sun, rays निकलेंगे यहाँ से, तो just opposite of the sun, sun के बिल्कुल अपोजिट की तरफ दिखाई देगा। दिस फिनोमिना इन्वॉल्व, तीन फिनोमिना इन्वॉल्व होते हैं। जरा पहले डायग्राम देख लेते हैं। देखिए ये हमारा जो है रेन ड्रॉप है। क्या होता है इसमें तीन फिनोमिना होते हैं। पहले लाइट रेयर से किसमें गई, इस वाटर ड्रॉपलेट में गई, पानी की बूंदें, कुछ पानी की बूंदें एयर में, एटमॉस्फेयर में रह जाती हैं। बरसात के बाद कुछ बूंदें पानी में रह जाती हैं। ये पानी की बूंदें हमारा prism की तरह काम करती हैं, prism की तरह काम करती है। prism का काम क्या है? व्हाइट लाइट को तोड़ना, एक सिंगल व्हाइट लाइट को सात अलग अलग कलर में तोड़ना। तो जब बरसात होती है, बरसात होने के बाद कुछ बूंदें पानी की एटमॉस्फेयर में रह जाती हैं, तो वो जो छोटी छोटी बूंदें हैं वो किसकी तरह काम करती हैं? prism की तरह काम करती हैं। और prism क्या काम करता है? जब prism पर लाइट पड़ती है तो वो लाइट को तोड़ देता है। तो इस रेनबो में हमारे तीन फिनोमिना होते हैं। इस रेनबो में हमें हमारे तीन फिनोमिना होते हैं। कैसे? पहले ये एयर है, रेयर मीडियम, ये क्या है? वाटर क्या है? डेंसर मीडियम, ध्यान से सुनना बेटे, डेंसर मीडियम, और ये क्या है फिर बाद में एयर मीडियम। जब रेयर से डेंसर में जाएँगी, रेयर से डेंसर में जाएगी तो ये क्या हो गया? रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्स, रिफ्रैक्शन हो गया। और फिर इसी मीडियम के अंदर टकराई, टकरा के बाउंसिंग बैक हुई, टकराई और टकरा के बाउंसिंग बैक हुई, तो ये क्या हो गया? इन रिफ्लेक्शन हो गया। लेकिन रिफ्लेक्शन ये इसी मीडियम में हुआ, ध्यान रखना, एक ही मीडियम है वाटर के अंदर। यहाँ पर इस पॉइंट को हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन बोलते हैं। जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन था, जो तुम्हारे उसमें टॉपिक पूरा हट गया, फिर भी ये क्या होगा बेटे, ये क्या है? रिफ्लेक्शन। इसको, इस टाइप की रिफ्लेक्शन को हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन बोलते हैं, क्योंकि वाटर के अंदर ही क्या हुआ है, रिफ्लेक्ट हुआ, टकराई, टकराने के बाद वापस आई। तो पहला फिनोमिना हुआ रिफ्लेक्शन, फिर यहाँ पर क्या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जैसी ही टकराई, टकरा के वापस आई, तो यहाँ पर क्या होगा, dispersion हुआ है, लाइट क्या हुई, टूटी, dispersion, और फिर क्या हुआ, रिफ्लेक्शन।
तो यहाँ पर जो है एक व्हाइट लाइट टकराई किससे, इसका मतलब कुछ बूंदें पानी की एटमॉस्फेयर में रह जाती हैं, एटमॉस्फेयर में रह जाती हैं। एट, देखो पहले dispersion, refraction, total internal reflection, आगे पीछे हो गया। देखिए, देखिए सम वाटर ड्रॉपलेट, बरसात के बाद कुछ बूंदें पानी की एयर में रह जाती हैं। Some water droplet remain suspended in the air after the rain, बरसात के बाद एयर में कुछ पानी की बूंदें रह जाती हैं। These droplet behave as a glass prism, ये किसकी तरह काम करती हैं, ग्लास prism की तरह काम करती हैं। जैसे ही लाइट, ये रहा वाटर ड्रॉपलेट, जैसे ही लाइट, ये रही, when the light enter the raindrop, जैसे ही लाइट इस रेनड्रॉप में एंटर हुई, first is refract, refract mean refract हुई, रेयर से किसमें गई, डेंसर में। फर्स्ट इट रिफ्रैक्ट, रिफ्रैक्ट हुई एंड डिस्पर्स, रिफ्रैक्ट होती है क्या हुई, टूटी, सात डिफरेंट कलर में टकराई, टकराने के बाद prism की तरह, जैसे prism में गई और टकराने के बाद सेवन यहाँ पर टूट गया, फिर उसके बाद सात कलर निकले अलग, तो वो क्या हुआ, टकराई, टकराते क्या हुआ, डिस्पर्स, टूटी सेवन डिफरेंट कलर में, देन रिफ्लेक्ट, और टकराते क्या बेटे, ये टकराई टूटी, टूटने के बाद ये रिफ्लेक्ट हुई, reflect mean bouncing back in the same medium, same medium में बाउंसिंग बैक हुई, and then it reflect internally, internally मतलब अंदर ही, वाटर ड्रॉपलेट के अंदर ही ये रिफ्लेक्ट हुई, and again refract and come out of the droplet, फिर वो बाहर निकली। जब ये बाहर निकली है सेवन कलर में निकली, क्योंकि सेवन कलर तो अंदर ही बन गए थे। सेवन कलर जैसे ही इससे टकराई, टकराने के बाद ये सेवन कलर में बने, वो सात के सात कलर इस वाटर ड्रॉप के, के अंदर टकरा के वापस आए, ये रिफ्लेक्शन हुआ, टकराए, टकरा के वापस, सात कलर इस पर टकराए, टकरा के वापस आए, ये इन रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्शन हुआ, और रिफ्लेक्शन इसी मीडियम के अंदर हुआ, तो इसे हम बोलते हैं total internal reflection. Total internal reflection when the reflection will take place in the same medium, in the same medium. तो रिफ्लेक्ट हुई, बाहर आई, फिर उसके बाद यहाँ से टकरा, यहाँ से आई, फिर यहाँ से बाहर आई, डेंसर से किसमें आई, रेयर में, तो यहाँ रिफ्लेक्शन हुआ। रिफ्लेक्शन जब हुआ तो ये जो come out the droplet and seven colour reach the eye observer to form the rainbow, और जो वो टकराकर जो बाहर निकली, एयर में आई, एटमॉस्फेयर में आई, तो इसका मतलब सात डिफरेंट कलर में वो, सात डिफरेंट कलर में, सात डिफरेंट कलर में ऑब्जर्वर की आई पर वो पड़ी, जिसे हम क्या बोलते हैं, रेनबो बोलते हैं, इंद्रधनुष, जिसे हम क्या बोलते हैं, rainbow, which is known as इंद्रधनुष, रेनबो कहलाएगी बेटे। तो रेनबो की डायरेक्शन हमेशा सन की डायरेक्शन से क्या होगी, अपोजिट होगी। The direction of rainbow is always opposite to the direction of, direction of, opposite to that direction of किसका, सन का। एंड नाउ आज हम यहीं तक ही करते हैं, क्यों, क्योंकि आगे आपका भी थोड़ा सा रह गया, आज हो नहीं पाएगा। That is over for today and now thank.